हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, कैसी चल रही है पढ़ाई? तो आज के इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं JEE Advanced 2019 paper 2 का सेक्शन 2। सेक्शन 2 में हमारे पास न्यूमेरिकल वैल्यू टाइप क्वेश्चन थे। सेक्शन 1 हमने सॉल्व किया, उसमें मल्टीपल करेक्ट टाइप क्वेश्चन थे। वहाँ पे तुमने देखा होगा कि मल्टीपल करेक्ट टाइप में बेसिकली कर क्या रही है लोग। आजकल का JEE का ये ट्रेंड बन गया है कि वो एक क्वेश्चन दे देते हैं, उसके बेसिस पे चार चार क्वेश्चन देते हैं। मतलब हर एक मल्टीपल टाइप क्वेश्चन बेसिकली एक पैराग्राफ टाइप टाइप का होता है, ठीक है, कि एक पैराग्राफ दे दिया, उस पर बेस्ड चार क्वेश्चन, तुम्हें चारों के चारों क्वेश्चन अलग अलग तरीके से सॉल्व करने पड़ेंगे एंड अल्टीमेटली तुम रिजल्ट टिक कर पाओगे। तो मल्टीपल करेक्ट टाइप जो क्वेश्चन होता है वो थोड़ा सा टाइम टेकिंग होता है। लेकिन न्यूमेरिकल वैल्यू टाइप में क्या होता है, एक क्वेश्चन पर्टिकुलरली सॉल्व किया, कुछ आंसर आया, आंसर टिक कर दिया। तो यार देख लो, तुम सबको पेपर को सॉल्व करो, पीवाईक्यू सॉल्व करो, अपने स्ट्रेंथ को अपने वीकनेस को आइडेंटिफाई करो, उसके बेसिस पे एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी बनाओ कि तुम किस तरीके से सॉल्व करने वाले हो paper IIT JEE advance के एग्जाम में। तो यार वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग भी नए हैं उनको मैं बता दूं कि इस चैनल पे हमने JEE MAINS का तैयारी करवाता हूं। Class eighth, ninth, tenth, eleventh, twelfth and dropper के बच्चे आके यहाँ पे पढ़ सकते हैं मैथ्स। जैसे ही तुम होम पेज पे आओगे तुम्हें नीचे दिखेगा अपलोड सेक्शन, उसके और नीचे जाओगे तो तुम्हें दिखेगा revision series for JEE main and JEE advance. ये सीरीज में बेसिकली बहुत सारे प्लेलिस्ट ऑलरेडी बने हुए हैं, जिसमें तुम्हें दिखेगा प्रीवियस ईयर JEE ADVANCED के क्वेश्चन सॉल्व किए गए हैं, 2011 से लेकर के अभी तक का पूरा सॉल्व किया गया, उसके पहले वाला भी सॉल्व किया जाएगा, उसके बाद वाला भी सॉल्व किया जाएगा। इसमें एक एक क्वेश्चन हमने कॉन्सेप्चुअली डिस्कस किया हुआ है। उसके बाद तुम्हें दिखेगा JEE mains previous year question, उसके बाद तुम्हें दिखेगा लेट्स क्रैक JEE मेन। ये वाला जो सीरीज़ है इसमें हम लोग बेसिकली हर एक वीडियो में एक JEE मेन लेवल का क्वेश्चन लिया है, उसके बेसिस पे जो भी कॉन्सेप्ट है उसको पढ़ा है, देन उस क्वेश्चन को सॉल्व किया है। उसके बाद तुम्हें दिखेगा chocolate problem series. Chocolate problem series में हमने एडवांस लेवल के क्वेश्चन लिए हैं, जिसमें कि एक ही क्वेश्चन में मल्टीपल चैप्टर्स के कॉन्सेप्ट यूज हो रहे होंगे, ठीक है। तो उस क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट को पढ़ा है, उसके बाद उस क्वेश्चन को सॉल्व करा है। देन और नीचे जाओगे तुम्हें दिखेगा foundation builder course for IIT JEE for class eighth, ninth, tenth. Eighth के बच्चों के लिए हो सकता है थोड़ा सा डिफिकल्ट पड़े, लेकिन नाइन्थ एंड टेंथ के बच्चे जो भी JEE की तैयारी करना चाहते हैं वो यहाँ पे पढ़ सकते हैं। इस कोर्स में बेसिकली मैं वो सारी चैप्टर कवर करूँगा जो तुम्हारे बोर्ड में होगा या फिर जो भी JEE ADVANCED के सिलेबस में चैप्टर्स होंगे। ऑब्वियस सी बात है हम लोग एडवांस लेवल तक नहीं जाने वाले हैं JEE ADVANCED के चैप्टर्स में, लेकिन हम लोग बेसिक लेवल तक तो कवर करेंगे ताकि तुम्हें एक प्रॉपर आइडिया मिल जाए क्लास नाइन्थ एंड टेंथ में ही सारे चैप्टर्स का। तो जब तुम इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में जाओगे तुम्हें कोई भी चीज़ नया ना लगे। तुम्हें अगर देखना है कि कौन कौन से चैप्टर इंक्लूड हो रहे हैं तो तुम ये सबसे पहला वाला वीडियो जाके देख सकते हो। इसमें मैंने बताया हुआ है कि कौन कौन से चैप्टर मैं इंक्लूड करने वाला हूँ। यहाँ पे मल्टीपल प्लेलिस्ट ऑलरेडी बन चुके हैं बहुत सारे चैप्टर्स के, और भी चैप्टर्स आने वाले हैं, ठीक है। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं।
वीडियो स्टार्ट करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास बहुत ही तगड़ा सा, बहुत ही लेंदी, बेसिकली तगड़ा सा क्या, कॉन्सेप्ट बहुत हाई फाई नहीं है लेकिन टाइम टेकिंग क्वेश्चन है। अब तुम देखोगे बोला गया ये एक मैट्रिक्स है जिसका पहला एलिमेंट ये है, दूसरा एलिमेंट ये है, तीसरा एलिमेंट ये है, चौथा एलिमेंट ये है। इस मैट्रिक्स का determinant is equal to zero है। ओके, दिस मीन्स बेसिकली ये जो कोई मैट्रिक्स है इसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे, उसको इक्वेट करेंगे जीरो से। वहाँ पे सिर्फ एक चीज़ अननोन होगा विच इज एन, उस एन की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। एन क्या है, सम पॉजिटिव इंटीजर। और एक बार अगर एन आ जाता है then we have to find the value of this. तो तुम्हें इस क्वेश्चन में देख रहा होगा कि बेसिकली ये लोग डिटर्मिनेंट तो सॉल्व करवाना ही नहीं चाहते हैं, ये लोग इक्वेशन सॉल्व कराना चाहते हैं, समेशन सॉल्व करवाना चाहते हैं, और वो भी समेशन किसका, बाइनोमियल कोएफिशिएंट का। अब जो बच्चे भी मुझे कमेंट्स में बोल रहे थे कि सर बाइनोमियल कोएफिशिएंट का क्वेश्चन करवा दो, चार पांच क्वेश्चन करवा दो जिसके समेशन के जिसके वीक है, तो उनके लिए ये अपॉर्चुनिटी है। मैं एक एक समेशन को बहुत ही अच्छे तरीके से डिस्कस करने वाला हूँ। चलो सबसे पहले पहला वाला एलिमेंट, ये वाला एलिमेंट तो बहुत ईजी है यार, k is equal to zero से एन। अब तुम सोचो इसमें k is equal to zero रखोगे, जीरो वन टू थ्री से लेकर के एन तक, इसका सम तो सबको पता है, क्लास नाइन्थ के बच्चों को भी अब पता है कि n into n plus one by two होता है। इसका मतलब पहला वाला एलिमेंट तो हमारा क्लियर है। अब देखो second element, third element, fourth element, ये सारे होंगे बाइनोमियल कोएफिशिएंट के सम। तो यहाँ पे फोर्थ वाला एलिमेंट बहुत ईजी है, इसलिए मैं इसको पहले बता देता हूँ। देखो ये तो उस फॉर्म में लिखा हुआ है, के को हटा दिया जाए एन सी आर, तो this is N C R x to the power r का summation r is equal to zero से एन तक। ये तो बहुत चीज़ सिंपल चीज़ है। ये किसका एक्सपेंशन है बता दो, ये है sir one plus x to the power n का expansion. N C R x to the power r, one plus x to the power n को एक्सपेंड करोगे तो यही जनरल टर्म बनता है, ठीक है। दिस मीन्स ये लिखा हुआ है एक्स के जगह थ्री, तो वन प्लस थ्री पे power n, that is four to the power n. तो ये वाला जो एलिमेंट है ये कितना बन गया, four to the power n. ये दोनों एलिमेंट तो ईजी थे, हमने बहुत ही आसानी से कैलकुलेट कर लिया। अब थोड़ा सा दो एलिमेंट में टाइम लगेगा हमें, तो यहाँ पे एन सी के इंटू के वाला एलिमेंट ये भी थोड़ा सा रिलेटिवली उस वाले से ईजी है। तो देखो यार यहाँ पे एक दो फार्मूला वर्क करता है। एक फार्मूला बहुत ही प्यारा सा है, N C R is equal to N upon R, N और आर निकाल लिया तो बचा उधर n minus one C r minus one. ये फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है समेशन वाली चीज़ों के लिए, ठीक है। तो इस फार्मूला को अगर ध्यान से देखते हो तो यहाँ पे लिखा हुआ है r into N C R, r multiplied by N C R, this is same as n multiplied by n minus one C r minus one. अच्छा ये क्यों यूज होगा, ये इसलिए यूज होगा इसके लिए ये आर जो वेरिएबल है वो कन्वर्ट हो जाता है कांस्टेंट में, क्योंकि एन तो हमेशा फिक्स है, n is a constant, r is a variable, r की वैल्यू हमेशा चेंज होती है, लेकिन एन की वैल्यू तो चेंज नहीं होगी ना, एन की वैल्यू तो कांस्टेंट है। तो एन जब आ जाता है तो इसका आप समेशन निकालेंगे तो एन समेशन के बाहर आ जाता है एंड सिर्फ बाइनोमियल कोएफिशिएंट का सम बचता है। बाइनोमियल कोएफिशिएंट का सम तो हमें बचपन से सिखाया जाता है कि N C zero plus N C one plus N C two plus N C N का सम कितना होता है, सबको याद होना चाहिए, two to the power n होता है, ठीक है, ओके। तो अल्टीमेटली इससे करते हैं, या फिर कुछ लोग इसको किससे करते हैं, डिफ्रेंसिएशन से। मतलब वो पहले one plus x to the power n का एक्सपेंशन लिखेंगे, that is one plus x plus x इस टाइप से, ठीक है, N C zero N C one इस टाइप से। उसके बाद क्या करेंगे, दोनों साइड डिफ्रेंशिएट करेंगे, देन एक्स की वैल्यू कुछ कुछ पुट करेंगे ताकि ये इस फॉर्म में आ जाए। तो मैं डिफ्रेंशिएशन जनरली नहीं करता हूँ, मैं तो क्या करता हूँ बेसिक कॉन्सेप्ट से, बेसिक फॉर्मूले से कर लेता हूँ। तो सिंपल सी बात है, हमने ऐसा किया। अब मैं इसको कैसे रिड्यूस करूंगा, I will say this is r into N C R type. R into N C R की चीज़ों को लिख सकते हैं n into n minus one C k minus one, and since n एक कांस्टेंट है तो एन बाहर आ जाएगा, समेशन लगेगा k is equal to zero से एन तक। अब इसको ध्यान से देखना, k is equal to zero रखोगे तो ये तो माइनस वन हो जाएगा, तो अनडिफाइंड है, तो इसलिए k कहाँ से स्टार्ट होगा, वन से। अब जब k is equal to one रखोगे तो वहाँ आ जाएगा n minus one C zero, k is equal to रखोगे तो n minus one C one आएगा। इसी तरीके से k is equal to n रखोगे तो वो आएगा n minus one C n minus one. अब देखो इसका जो अपर लिमिट है वो कितना है, एन माइनस वन, इसका जो अपर लिमिट था वो कितना था, एन था, तो इसलिए आंसर आया था two to the power n. इसका आंसर क्या आना चाहिए, two to the power n के जगह रोल कौन प्ले कर रहा है, एन माइनस वन, तो this is n into two to the power n minus one. इसका मतलब ये वाला जो थर्ड एलिमेंट था ये भी पता चल गया मुझे, n into two to the power n minus one. तो मुझे तीन एलिमेंट्स पता चल चुके हैं इस मैट्रिक्स के। मुझे एक और एलिमेंट पता करना है विच इज़ ये वाला। इस क्वांटिटी को ध्यान से देखेंगे और समेशन कैलकुलेट करेंगे, एन सी आर या फिर एन सी के के स्क्वायर। देखना ध्यान से, के स्क्वायर, के स्क्वायर को लिखा जा सकता है k into k into N C k, k is equal to zero से एन। ये समेशन निकालना है। तो देखो इसको दो तरीके से कर सकते हैं, फिर से मैंने बोला, एक डिफ्रेंसिएशन से, तुम डिफ्रेंशिएट करो कितनी बार, दो बार डिफ्रेंसिएशन करना पड़ेगा, आ जाएगा, ठीक है, ओके। या फिर तुम करो directly formula N C k, k into N C k को हम लोग क्या लिख सकते हैं, n into n minus one C k minus one लिख सकते हैं। तो ये समेशन रिड्यूस हो जाएगा, एन तो आ जाएगा समेशन के बाहर, समेशन के अंदर रहेगा k is equal to something से एन तक, के एक बचा हुआ है, एक के बचा हुआ है, के इंटू एन सी के को लिखा था n into n minus one C k minus one, okay. अब ध्यान से देखना, यहाँ के बाद ही बच्चे फंसते हैं, यहाँ तक तो सब कैलकुलेट कर लेता है, इस लाइन के बाद फंस जाते हैं बच्चे, सर आगे कैसे करें जनरल फार्मूला से। तो जनरल फार्मूला जो हमारा था वो था R into N C R. R into N C R का मतलब ऐसे समझना, एक डब्बा कुछ भी लिखा हुआ है तो एन सी वही डब्बा, तब इसको लिख पाएंगे n into n minus one C डब्बा माइनस वन, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ पे k माइनस वन है और यहाँ k है, तो मैं directly r into N C R वाला फॉर्मूला नहीं लगा पाऊंगा, लेकिन मुझे समेशन निकालने के लिए वो कांस्टेंट तो हटाना ही पड़ेगा। ओके, दिस मीन्स इसमें तो मैं कुछ चेंज नहीं कर सकता हूँ, ये तो k माइनस वन फिक्स है। चेंज मुझे किस में करना पड़ेगा, इस k में, क्योंकि वो केस इंडिपेंडेंट है, this k is independent of this. तो इसमें मैं कुछ भी चेंज कर सकता हूँ, लेकिन एनसीआर में मैं क्या चेंज करूँगा, एनसीआर में डायरेक्ट ज़्यादा से ज़्यादा एन सी एन माइनस आर लिख सकता हूँ। ओके, दिस मीन्स हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे ही ये वाला क्वांटिटी जनरेट करते हैं इस के को। कैसे जनरेट करेंगे, तो I will say this is n multiplied by summation k is equal to zero से लिख देता हूँ, अभी कोई फर्क नहीं पड़ता है उससे। के माइनस वन से जनरेट किया तो ऑब्वियसली बात है अलग से खुद से जनरेट किया तो प्लस वन तो करना ही पड़ेगा। ओके, इससे फ़ायदा हुआ, इससे फ़ायदा क्या हुआ देखना, एन मल्टीप्लाइड बाय समेशन के अंदर क्या गया देखना, k is equal to zero से n k minus one multiplied by n minus one C k minus one plus n minus one, one से मल्टीप्लाई करेंगे तो सी के माइनस वन, इसका समेशन अलग लगा दिया, समेशन को स्प्लिट कर सकते हो और ये एन ओवरऑल मल्टीप्लाइड है, ठीक है, ये याद रखने का है। अच्छा, यहाँ पे के को स्टार्ट करेंगे वन से एन तक, then from here we can say n multiplied by, इस ब्रैकेट के अंदर घुसे, इस ब्रैकेट के अंदर जब जाओगे तो फिर से r into N C R type है तो एन माइनस वन बाहर आएगा, समेशन जाएगा n minus two C k minus two, एक एक और माइनस हो जाएगा, के स्टार्ट हो गया यहाँ पे टू से एन तक, ठीक है। क्यों टू से एन तक, क्योंकि ऑब्वियसली बात है एन सी जीरो मिनिमम डिफाइंड होगा, उसके नीचे तो डिफाइंड होगा नहीं। देन इधर आ गया ये, ये तो ईजी है, k is equal to one से एन तक गया तो two to the power n minus one बना। तो ultimately this is n multiplied by bracket के अंदर n minus one and this is two रखा तो two to the power n minus two plus two to the power n minus one, ये भी एलिमेंट मुझे पता चल गया, ठीक है। ओके, दिस मीन्स चारों के चारों एलिमेंट्स पता चल चुके हैं। तो अब मैं इसका अगर डिटर्मिनेंट निकालूंगा तो वो होगा दिस मल्टीप्लाइड बाय ये वाला एलिमेंट, ये वाला एलिमेंट इज फोर एन, तो मैं रखता हूँ n into n plus one by two multiplied by four to the power n, this multiplied by this कर दिया, minus this multiplied by this, this is n into two to the power n minus one, तो minus n into two to the power n minus one multiplied by ये वाला एलिमेंट, ये वाला element is n into n minus one two to the power n minus two plus two to the power n minus one.
This is equal to zero. अब मुझे ये वाला इक्वेशन सॉल्व करना है, ठीक है। तो देखो पहले उन्होंने क्या काम करवाया, पहले उन्होंने बाइनोमियल कोएफिशिएंट के सारे का सम निकलवाया। जिसको सम ही कैलकुलेट करने नहीं आता वो ये क्वेश्चन कर पाएगा क्या? बोलेंगे बिल्कुल नहीं। तो सम हमने कैलकुलेट कर लिया तो हमारे पास एक भारी भरकम सा इक्वेशन आ गया। अब जिसको इक्वेशन सॉल्व करने नहीं आता है वो ये क्वेश्चन कर पाएगा क्या? नहीं आएगा। तो लेवल तुम्हें दिख रहा है, लेवल तुम्हें दिख रहा है, क्या तुम्हें इस क्वेश्चन को डायरेक्टली अटेम्प्ट करना चाहिए एग्जाम में? ऑब्वियसली नॉट, है ना। जब टाइम बचे तभी इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है, नहीं तो इस क्वेश्चन को छोड़ देना है लास्ट तक, ठीक है। Okay, so from here we can see ये आ रहा है n into n plus one into four to the power n by two. अभी ध्यान से देखेंगे, माइनस ये है n square into two to the power n minus one, okay. लेकिन इस two to the power n minus one को अंदर अगर लेके जाऊँ, मैं देखता हूँ कुछ एन माइनस वन अंदर है, two to the power n minus one multiplied by n minus two, तो this is two to the power two n minus three, okay, plus two to the power n minus one n minus one plus n minus one, तो this is two to the power two n minus two is equal to zero. So from here देखो डायरेक्टली इज इक्वल टू यहाँ लगाते हैं, and since n is a positive integer, n से तो एन कट जाएगा, ठीक है। तो ये आ गया n plus one multiplied by four to the power n is equal to two n, multiply किया इधर, इधर ये बन गया, देखना n multiplied by two to the power two n by two to the power three minus two to the power two n by two to the power three plus two to the power two n by two to the power two, ठीक है। तो यहाँ से four to the power n, two to the power two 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 n is basically what, four to the power n. तो यहाँ से ये चारों तरफ से कट गया क्योंकि वो तो नॉन जीरो नंबर है। तो इधर से आ गया n plus one is equal to two n multiplied by n divide by eight minus one divide by eight plus one divide by four, ठीक है। अब ये टू को अंदर लेके जाते हैं, n plus one is equal to n multiplied by two को अंदर ले गए तो n by four minus one by four plus one by two. इसको सिंप्लीफाई किया तो this is one by two minus one by four, this is two by four, तो this is one by four. So ultimately ये प्लस वन बाई फोर और इस वन बाई टू को हटा दो, ओके। अब फोर तो इधर से सॉल्व हो जाएगा, तो ये फोर कॉमन लोगे, फोर से मल्टीप्लाई करोगे, four times n plus one आएगा, इधर n multiplied by n plus one बचेगा, n plus one n plus one cut गया, एन की वैल्यू कितनी आ गई फोर। अच्छा एन माइनस वन नहीं हो सकता है ना, क्योंकि एन एक पॉजिटिव इंटीजर है, तो एन की वैल्यू कितनी आ गई फोर। सिंस एन की वैल्यू फोर आ गई हमें सॉल्व करने के बाद, अब मुझे कुछ और बोला गया है, फिर से देखना, फिर से ये समेशन निकालना है, लेकिन किस्मत से, किस्मत से ये वाला समेशन आसान आ गया हमारा।
नहीं तो मैं ये मेथड बता देता हूँ, N C R upon R plus one का समेशन जब निकालना हो ना तो फिर से वही फार्मूला, एन सी आर चाहे N C R plus one is equal to, देखो यहाँ से ऐसे देख लो, N C R is N upon R into N minus one C R minus one है, ठीक है। तो अगर यहाँ N plus one C R plus one करूँ तो ये N plus one upon R plus one N C R है, तो ठीक है। तो अब यहाँ से देखना, N plus one C R plus one divided by N plus one is equal to N C R upon R plus one है, तो इसको तुम्हें किससे रिप्लेस कर देना चाहिए, इससे, तो ये समेशन भी आ जाता है, ठीक है। ओके, तो ये तो मैंने मेथड बता दिया किस तरीके से समेशन आएगा, लेकिन यहाँ पे तो सिंस एन की वैल्यू फोर आई है तो मैं तो काउंट कर सकता हूँ, के इज इक्वल टू जीरो रखा तो पहला एलिमेंट क्या आ गया four C zero upon one, दूसरा एलिमेंट क्या आ गया four C one upon two, four C two upon three, four C three upon four, and N की वैल्यू जो फोर रखेंगे तो वो four C four upon five, ये कैलकुलेट किया जा सकता है। Four C zero is one, one upon one is one, four C one is four, four by two is two, four C two is six, six by three is two, four C three, four C three is four, four by four is one, four C four is one, तो this is one by five. Okay, so दो दो चार दो छः, six plus one by five, one by five is basically two by ten, that is zero point two, तो सिक्स पॉइंट टू आंसर इसका, सिक्स पॉइंट टू आंसर इसका। समझ में आया? तो तुम्हें दिखा होगा यार क्वेश्चन ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, अगर तुम्हें बेसिक आता है, बेसिक कॉन्सेप्ट आता है, तो एक क्वेश्चन में हमने सारे बाइनोमियल का समेशन रिवाइज कर लिया झटके में, ठीक है। तो अगर ये सब आता है तुम्हें तो तुम इस क्वेश्चन को कर लोगे बहुत ही आसानी से। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव कर जाते हैं, ये क्वेश्चन भी कर लेंगे। पीएमसी का क्वेश्चन अपना प्यारा सा, देखो भैया बोला गया five person A B C D and E are seated in a circular arrangement, basically A B C D E, ये पांच लोग हैं अपना। If each of them is given a hat, सबको एक हैट दिया जा रहा है, वाह पता नहीं किस खुशी में। One of the three colours red, blue या फिर ग्रीन। अब जो हैट है वो तीन कलर के हैं, रेड, ग्रीन एंड ब्लू, ये तीन कलर अवेलेबल है, ठीक है, एंड सबको एक ही हैट मिलेगा। चलो ये भी क्लियर है। Then the number of ways of distributing the hat such that, अब कंडीशन यहाँ बताया कि person seated in adjacent seats get different colour है, मतलब आजू बाजू जो बैठा हुआ है ना, जैसे फॉर एग्जांपल बी को अगर रेड मिल गया तो सी को रेड नहीं मिल सकता है, ए को रेड नहीं मिल सकता है। अच्छा ये चलेगा, ग्रीन एंड ब्लू चलेगा, ठीक है, लेकिन फिर सी को अगर ग्रीन मिल गया तो डी को ग्रीन नहीं मिलेगा, डी को रेड नहीं मिल सकता है, डी को ब्लू भी मिल सकता है, लेकिन फिर ई को ब्लू नहीं मिल सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से करना है। तो देखो कन्फ्यूजन क्रिएट होगा थोड़ा सा, लेकिन इसको बहुत ही आसानी से सोचो, ये बहुत ही आसानी से सॉल्व हो जाएगा। सिंस नंबर ऑफ आदमी कितना दिया हुआ है, सिर्फ पाँच, हमें डिस्ट्रीब्यूट करना बहुत आसान है। तुम अब कैसे भी डिस्ट्रीब्यूट करोगे, तुम्हें सोचो तुमने तीनों को एक एक कलर का हेड दे दिया, एक एक कलर का, तो एक को रेड दे दिया, एक को ग्रीन दे दिया, एक को ब्लू दे दिया। अब जो दो बंदे बचे हुए हैं, क्या दोनों को फिर से रेड दे सकते हो? मतलब एक को रेड दे दिया, एक को ग्रीन दे दिया, एक को ब्लू दे दिया, तो क्या आप जो दो बंदे बचे हुए हैं क्या दोनों को रेड दे सकते हो? तुम बोलोगे कभी भी नहीं, इसको तो रेड बिल्कुल ही नहीं दे सकता, हाँ इसको दे सकता हूँ। ओके, तो मैक्सिमम रेड कितना दे सकते हो? दो। ओके, दिस मीन्स क्या दोनों को ब्लू दे सकते हो? तुम बोलोगे फिर से नहीं, इसको तो ब्लू दे ही नहीं सकता, इसको ब्लू दूंगा। या दोनों को ग्रीन दे सकते हो? तो तुम बोलोगे दोनों को ग्रीन दे दूंगा तो ये दोनों ही ग्रीन हो जाएंगे, लेकिन नहीं चलेगा ये। दिस मीन्स एक को ग्रीन दे सकता हो, फिर से एक को दूसरा कलर देना पड़ेगा। दिस मीन्स तुम कैसे भी डिस्ट्रीब्यूट करो, तुम्हें हमेशा एक कलर को दो बार देना पड़ेगा, मतलब दो कलर को दो बार देना पड़ेगा, एक कलर को एक बार, मतलब रेड रेड ग्रीन ब्लू चलेगा, ये कॉम्बिनेशन चलेगा। इसी तरीके से सिर्फ रेड में क्या खास बात है एंड ग्रीन में, तुम बोलोगे अकेला रेड दो ग्रीन दो ब्लू भी चलेगा, या फिर तुम बोलोगे कि अकेला रेड नहीं, रेड रेड ग्रीन अकेला ब्लू ब्लू, ये भी चलेगा, ठीक है। ये तीन पॉसिबिलिटी है, दो रेड दो, दो ग्रीन दो, एक ब्लू, दो रेड दो, दो ब्लू दो, एक ग्रीन दो, या फिर एक रेड दो, दो ग्रीन दो, दो ब्लू दो। इसी तरीके से तुम्हें पांच लोगों में अरेंज करना है। तो सबसे पहले हमने ये डिसाइड किया कि किस तरीके से हमें करना है, ठीक है। डन। अब हम लोग डिस्ट्रीब्यूट करने जा रहे हैं। अब तुम खुद सोचो, कोई भी प-, ये लो, कोई भी चॉइस लो, हमेशा नंबर ऑफ वेज का डिस्ट्रीब्यूशन सेम रहेगा, क्योंकि आर जी तो हो रहा है बस। ओके, तो मैं किसी एक का निकाल लेता हूँ, उसको तीन गुना कर दूंगा। तो किसी एक को निकालते हैं, सपोज दिस इज ग्रीन, एक ग्रीन, तो सपोज किसी भी पांच में से एक बंदे को सेलेक्ट किया ग्रीन देने का, तो ग्रीन देने के लिए मेरे पास कितने ऑप्शंस हैं? फाइव ऑप्शंस। आई कैन से पांच में से किसी एक को सेलेक्ट करूंगा, पांच बंदे बैठे हुए हैं, पांच में से किसी एक को सेलेक्ट करूंगा, मैं ग्रीन दे दूंगा, ठीक है, ग्रीन दे दिया। अब देखो मुझे दो रेड देने हैं, दो ब्लू, तो अगर मैं इसको रेड देता हूं तो रेड अगला इसी को दे सकता हूं एंड इसको ब्लू, इसको ब्लू दे सकता हूं, ठीक है। तो एक पॉसिबिलिटी ये है कि ये दोनों को रेड, ये दोनों को ब्लू। दूसरा पॉसिबिलिटी ये हो सकता है कि इसी दोनों को रेड दे दूं एंड इस दोनों को ब्लू दे दूं, इसके अलावा और कोई पॉसिबिलिटी नहीं होगा। तो इधर इन दोनों को डिस्ट्रीब्यूट करने का मेरे पास दो पॉसिबिलिटी है, ठीक है। ओके, तो दिस इज फाइव इंटू टू, ठीक है।
अब हो गया, हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया इसको, अब तो कुछ करना ही नहीं है। लेकिन सेम केस तीन बार मल्टीप्लाई होगा क्योंकि तीन चॉइसेस हैं, यही सेम चीज़ इसके साथ होगा, यही सेम चीज़ इसके साथ होगा। This is five into two ten, ten into three thirty, thirty number of ways. ये इजी क्वेश्चन था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये क्वेश्चन भी अपने पास इंटरेस्टिंग है, देखना क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ते हैं। Set theory and probability and कुछ कुछ तो मिक्स किया है, देखते हैं क्या दिया है। अब इन्होंने कुछ डिफाइन किया, mod x, mod x denote the number of element in set X, मतलब एन ए से डिफाइन कर देते, एन एक्स से डिफाइन कर देते। अब इन्होंने नया तरीका ढूंढा डेट इज मॉड एक्स, ताकि बच्चे थोड़ा तो कंफ्यूज हो, ठीक है, कि मॉड का मतलब क्या है। तो बेसिकली मॉड एक्स रिप्रेजेंट कर रहा है number of elements in set X, basically cardinal number represent कर रहा है, ये समझ लो। अब हमारे पास एक सेट गिवन है जिसमें छः एलिमेंट है, one two three four five six, और इसी को बोला दिस इज सैम्पल स्पेस। इसका मतलब अगर हमारे ये, हमारा ये वाला है, थोड़ा बहुत क्या है जब सेट सेट से क्वेश्चन आए तो वेन डायग्राम थोड़ा सा बना लेना चाहिए, उससे थोड़ा सा ईजी हो जाता है, ठीक है। तो हमारे पास जो है सैम्पल स्पेस है इसी में ये टोटल छः एलिमेंट रहने वाले हैं, this is called S suppose. अब उन्होंने बोला where each element is equally likely, ये देना बहुत जरूरी है, तभी तो हम लोग बोल सकते हैं कि प्रोबेबिलिटी वन निकालने का क्या होगा वन बाई सिक्स, टू निकालने का प्रोबेबिलिटी क्या होगा वन बाई सिक्स, थ्री निकालने का वन बाई सिक्स। बेसिकली हर एक एलिमेंट का इक्वली लाइकली प्रोबेबिलिटी है। अच्छा, अगर इक्वली लाइकली ना दे, कुछ और दे दे तब तो गड़बड़ हो जाता है, ठीक है, तब हमें बहुत और तरीके से सोचना पड़ता है। अगर तुमने N C E R T class twelfth solve किया तो N C E R T class twelfth में एक क्वेश्चन है इस पर, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी वाले एग्जाम्पल में जाके देखना, एग्जाम्पल नंबर सेवन मेरे हिसाब से शायद है, या फिर कोई भी एग्जाम्पल नंबर है जिसमें कि बेसिकली उन्होंने प्रोबेबिलिटी ही अलग अलग दे दी थी, ठीक है। देन उसके बाद उन्होंने बोला कि if A and B are independent events. अच्छा सोचो अगर दो इवेंट्स इंडिपेंडेंट है तो प्रोबेबिलिटी में क्या लगता है एसोसिएटेड विद सैंपल। तुम बोलोगे probability of A into probability of B is equal to probability of A intersection B, ये होगा तो वो दोनों इंडिपेंडेंट होंगे, ठीक है, इंडिपेंडेंट इवेंट, ठीक है। Probability of A into probability of B is equal to probability A intersection B follow करता है इंडिपेंडेंट इवेंट। एंड दोनों के दोनों ए और बी जो सेट है वो कहाँ के हैं, इसी सैंपल स्पेस से कोई दो इवेंट है। Then the number of ordered pair A comma B such that, ये अब इसका मीनिंग ये समझना है कि तुम्हें इस तरीके से देखना है कि number of elements in A is always greater than number of elements in B is greater than equal to one. इसका तुम्हें क्या निकालना है, कितने पॉसिबिलिटी ऐसे हैं। तो पहले प्रोबेबिलिटी लगाया, उसके बाद प्रोबेबिलिटी नहीं पूछा, प्रोबेबिलिटी पूछ देगा तब तो बेसिकली क्या ही करना होता है, नंबर निकाल लेते, number of ways divide by total sample space का कर देते नंबर ऑफ एस। लेकिन उन्होंने सिर्फ नंबर ऑफ वेज पूछ लिया कि अगर तुम्हें नंबर ऑफ वेज निकालने आ गया तो तुम प्रोबेबिलिटी तो निकाल ही पाओगे, ठीक है। तो कितने ordered pair A comma B होंगे, तो ऑब्वियस सी बात है हम लोग जनरल बनाते हैं हमेशा, जनरल वेन डायग्राम हमने बनाया, this is A, this is B and this is A intersection B.
ओके, तो अगर मैं बोलूँ कि टोटल ए में कितने एलिमेंट्स हैं, number of elements in A में बोलूँगा तो मान लेते हैं कुछ ए नंबर ऑफ एलिमेंट्स है, number of elements in B is B number of elements, number of elements in A intersection B is C number of elements, ठीक है, इतना मुझे पता है। तो यहाँ पे इन्होंने एक कंडीशन ये दिया कि A should always be greater than B should always be greater than और इक्वल टू वन, मतलब बी एम्प्टी नहीं होना चाहिए, बी एम्प्टी नहीं होना चाहिए, कम से कम एक एलिमेंट तो दोनों में ही है। ओके, देन उन्होंने एक और कंडीशन दिया, probability of A, probability of A कितना होगा, तो A divide by total sample space में छः एलिमेंट है। Probability of B, probability of B कितना होगा, B divide by sample space में छः एलिमेंट है। Probability of A intersection B, A intersection B में सपोज सी एलिमेंट है तो सी डिवाइड बाय फिर से टोटल एलिमेंट सिक्स है, तो this is A B is equal to six C. एक कंडीशन ये है, दूसरा कंडीशन ये है। इससे मुझे एक और चीज़ पता चल रहा है, A B is equal to six C, and since मुझे पता है कि ए बी सी कुछ नंबर ऑफ एलिमेंट होंगे, ऐसा नहीं होगा कि आधा एलिमेंट है ए में आधा एलिमेंट बी में, ऐसा नहीं होगा, या तो एक एलिमेंट होगा या तो दो एलिमेंट होगा या तो तीन एलिमेंट या तो this means A into B का जो मल्टीपल है वो सिक्स का मल्टीपल है, A B is basically multiple of six. Okay, तो अब मुझे यही देखना है कि ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई करने वाले कितने ए बी पॉसिबल है इन छः एलिमेंट्स में से, ठीक है, तो कितने ऑर्डर पेयर ऐसे पॉसिबल हो सकते हैं, बस यही देखना है मुझे। तो देखते हैं भाई, इसके लिए क्या कोई तोड़ फोड़ एग्जाम मतलब तोड़ फोड़ पी एन सी लगाना पड़ेगा क्या? नहीं, थोड़ा बहुत दिमाग से ही सोचना पड़ेगा, हमें देखना पड़ेगा। तो मैं सोचो, मैं पेयर बनाने स्टार्ट करता हूँ ए बी सी, ठीक है, ऐसे मेरे पास वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, सिक्स है। मैं ए लूँगा, बी लूँगा, सी लूँगा, देखना ध्यान से, और ये दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई करिए ए बी सी। तो तुम सोचो सबसे बड़ा या सबसे छोटा ये क्या ले सकते हैं। तुम बोलोगे अगर ए को वन ले लो, तो अगर मैंने ए को वन ले लिया तो बी स्ट्रिक्टली बी वन से छोटा नहीं हो सकता, ठीक है। अच्छा, जिसमें सबसे छोटा बी क्या ले सकते हैं, वन, तो बी को अगर वन ले लिया, ए को उस टाइम पे टू लेना पड़ेगा हमें एटलीस्ट। अच्छा, टू एंड वन ले लिया ए बी को, तो टू इंटू वन तो ये टू आ जाएगा, is equal to six C, कभी ये पॉसिबल ही नहीं होगा। दिस मीन्स ये वाला केस भी गया। दिस मीन्स ए को मिनिमम टू भी नहीं ले सकते। ए को अगर मिनिमम मैं थ्री ले लूँ, ए को मैंने अगर थ्री ले लिया तो बी की वैल्यू थ्री से छोटी ही होनी चाहिए, तो थ्री से छोटी टू हो सकती है। थ्री इंटू वन नहीं ले सकता हूँ मैं, क्योंकि थ्री इंटू वन फिर से ये थ्री आ जाएगा, which is not equal to six C, six का मल्टीपल होना चाहिए। तो मिनिमम सबसे पहला आएगा मेरे पास case three and two, three and two अगर ले लूँ तो थ्री इंटू टू उस टाइम पे सी की वैल्यू वन, ओके, सो सी की वैल्यू उस टाइम पे वन। मतलब इससे क्या हुआ कि ए बी सी जो सेट है दोनों के इंटरसेक्शन में बी में दो एलिमेंट्स हैं, दोनों के इंटरसेक्शन में वन एलिमेंट्स है। ओके, देन थ्री के साथ और भी कोई पॉसिबिलिटी है क्या? ऑब्वियसली नॉट. ए को ही थ्री फिक्स कर दिया तो बी टू ही हो सकता है। अच्छा, ए को अगर मैं फोर फिक्स कर दूँ, फोर फिक्स कर दूँ तो क्या बी वन हो सकता है? कभी नहीं। Four into one is four, six का मल्टीपल नहीं होगा। बी कभी टू हो सकता है क्या? फोर इंटू टू सिक्स का मल्टीपल नहीं होगा। बी कभी थ्री हो सकता है क्या? फोर इंटू थ्री ट्वेल्व, हाँ सिक्स का मल्टीपल हो रहा है। तो this is four into three twelve, तो सिक्स सी, उस टाइम पे सिक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी? सी की वैल्यू टू, तो इस टाइम पे सी की वैल्यू टू आ जाएगी। तो फोर थ्री टू पॉसिबल होगा, ठीक है। देन अगर मैं ए की वैल्यू फाइव रखूँ तो उस टाइम पे ये वन रखूँगा, नहीं चलेगा। फाइव इंटू वन सिक्स का मल्टीपल नहीं है, फाइव इंटू टू सिक्स का मल्टीपल नहीं है, फाइव इंटू थ्री सिक्स का मल्टीपल नहीं है, फाइव इंटू फोर भी सिक्स का मल्टीपल नहीं है, फाइव इंटू फाइव ले ही नहीं सकता हूँ। दिस मीन्स फाइव से एक भी केस नहीं बनेगा। चलो अब सिक्स से सोचना स्टार्ट करते हैं। सिक्स अगर ले लूँ तो बी को वन ले सकता हूँ कि हाँ, सिक्स इंटू वन सिक्स होगा, उस टाइम पे इधर सिक्स आएगा तो उधर सिक्स सी, सी की वैल्यू भी वन आ जाएगी, ठीक है। अच्छा सिक्स टू लूँ तो सिक्स इंटू टू एकदम आएगा, six into two twelve, twelve ले लिया तो सी की वैल्यू फिर से टू, सिक्स एंड थ्री ले लिया तो यस सिक्स इंटू थ्री एटीन, तो सी की वैल्यू उस टाइम पे three. Okay, this means six four लिया तो फिर से ये फोर, एंड सिक्स फाइव लिया तो ये फाइव, ठीक है। ओके, सिक्स सिक्स ले नहीं सकते हैं, एंड इसके अलावा और कोई केस पॉसिबल नहीं है। तो इतने केसेस पॉसिबल है, ठीक है, इतने केसेस पॉसिबल है ए बी सी के, दो तीन चार पाँच छः सात। अब नंबर ऑफ वेज, तुम्हें तो ये पता है कि ए में मुझे थ्री एलिमेंट्स डालने हैं। यहाँ पे देखना वेन डायग्राम में बना देता हूँ ताकि क्लियर हो जाए। ए बी एंड ये वाला चीज़ है सी, ठीक है। तो ए में थ्री एलिमेंट है, तो तुम्हें पता है ये वाला केस तभी होगा जब सी में यहाँ वन है, तो यहाँ पे वन होगा एंड यहाँ पे टू होगा, ठीक है। तो अब इस तरीके से सोचो, इस तरीके से सोचो, सी में ऑलरेडी वन है, ठीक है, सी में ऑलरेडी वन है। जो वेन डायग्राम बनाया तो ये पूरा क्लियर हो गया खेल। अब खेल क्लियर हो गया तो मुझे कितने एलिमेंट्स हैं मेरे हाथ में? टोटल सिक्स एलिमेंट है, वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, सिक्स है। इन छः में से एक बंदा यहाँ जाएगा, ठीक है। तो उसका तरीका क्या होता है, छः में से कोई भी एक बंदे को सेलेक्ट किया मैंने, उसको उधर सी पे भेज दिया। जैसे ही सी पे भेज दिया, इससे मुझे ये पता चल गया कि वो तो ए में भी आ गया, बी में भी आ गया। अब ए के लिए मुझे कितना चाहिए टोटल? टू एलिमेंट्स और। जब ए के लिए मुझे टू एलिमेंट्स चाहिए, बचे होंगे हाथ में कितने? फाइव, क्योंकि एक तो मैंने भर दिया। अब पांच एलिमेंट्स में से मैं दो एलिमेंट्स ए के लिए ले लूँगा। टोटल कितने सेलेक्ट हो गए? One and two, three select हो गए। थ्री सेलेक्ट हो चुके हैं और थ्री बचे हुए हैं। अब बी के लिए मुझे चाहिए थ्री में से एक। इसको कैलकुलेट कर लो कितना आ रहा है, सिक्स सी वन है सिक्स, फाइव सी टू टेन होगा, and three C one, तो ये तो वन एटी आ गया, ठीक है। सिमिलरली इसमें सी के लिए तुम टू एलिमेंट भर दोगे, जैसे ही सी के लिए एलिमेंट टू भर दोगे, ए के लिए फिर से टू बचेगा एंड बी के लिए फिर से वन बचेगा। तो तुम बोलोगे पहले सिक्स सी टू से सी को भर दो, देन फोर बचे, फोर में से दो एलिमेंट उठाओ ए के लिए, देन चार खत्म हो गए, दो बचे, दो में से कोई एक एलिमेंट उठाओ बी के लिए। ये कितना आ रहा है six C two, six C two होता है five into six thirty by two, हाँ फिफ्टीन, फोर सी टू होता है सिक्स, टू सी वन होता है टू, तो ये आ गया fifteen into two thirty, thirty into six, ये भी वन एटी, ठीक है। देन इसके बारे में देखो सिक्स सी वन कर दिया तो यहाँ पे पाँच बचे, यहाँ पे जीरो, तो सिक्स सी वन, बाकी जो पाँच है पाँचों पाँचों ए में चले जाएंगे एंड बी के लिए जीरो, ठीक है। तो ये अल्टीमेटली कितना आ गया, फाइव सी फाइव वन होता है, सिक्स सी वन सिक्स होता है, दिस इज सिक्स। इसको देखो सिक्स सी टू किया, सी में भर दिया दो, तो इसके लिए चार एलिमेंट, इसके लिए फिर से जीरो एलिमेंट, तो सिक्स सी टू कर दिया तो उधर से बाकी फोर सी फोर आएगा, तो सिक्स सी टू कितना होता है, फिर से अभी तुरंत तो कैलकुलेट किया फिफ्टीन होता है, ठीक है। देन यहाँ पे सिक्स सी थ्री करेंगे सिर्फ, बाकी थ्री सी थ्री एक ही में चला जाएगा, ठीक है। तो सिक्स सी थ्री कितना होता है, six C three, six factor three, four into five into six upon six, twenty होता है, ठीक है। इसको फिर ऐड किया six C four, six C four is same है सिक्स सी टू, तो फिफ्टीन आ गया। Six C five, six C five is same है सिक्स, ठीक है। तो यहाँ से हमने कैलकुलेट कर लिया। अब तुम्हें क्या करना है, सबको ऐड कर देना है। जब सबको ऐड करोगे तो one eighty plus one eighty three sixty, इधर कितना आ रहा है देखो fifteen plus fifteen thirty, thirty plus twenty fifty, तो three sixty plus fifty four ten and छः छः बारह, तो फोर ट्वेंटी टू आंसर आ गया, फोर ट्वेंटी टू। ओके, तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा इंटरेस्टिंग था। बेसिकली सारे क्वेश्चन इंटरेस्टिंग ही होते हैं JEE के, ठीक है। अगर समझ में आने लगे तो मज़ा आ जाता है। ओके, इस टाइप का क्वेश्चन यार इसी पेपर में हमने ऑलरेडी एक सेक्शन वन में सॉल्व किया, ट्रिग्नोमेट्री का समेशन, एंड फिर से पूछ दिया। और ये क्वेश्चन कोई ज़्यादा खास बात नहीं है, इस टाइप के क्वेश्चन क्लास में कराए जाते हैं, ठीक है। टेलीस्कोपिक, जब टेलीस्कोपिक पढ़ाया जाता है तो ऐसे क्वेश्चन कराए जाते हैं। सेक इनवर्स के अंदर वन बाई फोर है, वो सब तो कैलकुलेट कर लेंगे। पहले मुझे क्या कर, कैलकुलेट करना पड़ेगा, समेशन। समेशन के अंदर सेक है तो ऑब्वियस सी बात है मैं किस में कन्वर्ट करूँगा, कॉस में। मैं लिखूंगा this is one upon cos seven pi by twelve plus k pi by two multiplied by cos seven pi by twelve k plus one pi by two, ठीक है। ओके, नाउ लेट्स सी। अब इसमें सिखाया जाता है जब भी one upon cos A cos B हो, ये मैंने अपने बहुत सारे वीडियो में बताया, ठीक है। तो हमेशा sine of A minus B से मल्टीप्लाई करो, अगर ए माइनस बी कांस्टेंट है तो। और यहाँ कैलकुलेट करो, A minus B exactly constant आ रहा होगा, पाई बाई टू आ रहा है, ए माइनस बी डायरेक्टली दिख रहा है ना, पाई बाई टू आ रहा है, तो साइन पाई बाई टू से मल्टीप्लाई डिवाइड करो। Since pi sine pi by two one होता है तो I can always write sine pi by two directly. One को मैंने साइन पाई बाई टू लिखा, एंड साइन पाई बाई टू को मैं ऐसे नहीं लिखूंगा, मैं तो ऐसे लिखूंगा seven pi by twelve k plus one pi by two माइनस के साथ seven pi by twelve k pi by two, ठीक है। इससे फ़ायदा क्या हो, ऊपर साइन ए माइनस बी बना, इसको ए माना है हमने, इसको बी माना है, तो this is A minus B. अब देखना ऊपर sine A minus B, sine A cos B minus cos A sine B बनेगा, नीचे कॉस ए कॉस बी लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसको देखना कॉस बी कॉस बी कटेगा, कॉस ए कॉस ए कटेगा, sine A upon cos A tan A minus tan B का समेसन बनेगा, tan A minus tan B का समेसन बनेगा, तो tan A tan A, A के जगह होगा seven pi by twelve plus k plus one pi by two minus tan B, tan B कितना होगा seven pi by twelve plus k pi by two. इसका समेसन बना k is equal to zero से टेन तक। ओके, इसका समेसन निकालना बहुत आसान है, टेलीस्कोपिक है ना। K is equal to zero put करो, पहला वाला टर्म बनेगा tan seven pi by two plus pi by two minus tan seven pi by two plus zero. K is equal to one put करो, ये बनेगा tan seven pi by two plus one put किया है ना, तो k is equal to zero put किया तो ये आया, वन पुट करेंगे तो this is seven pi by twelve, twelve है टू नहीं, गलती मत कर देना, एंड वन पुट किया तो this is two pi by two minus tan seven pi by twelve plus pi by two. Okay, तो अल्टीमेटली जब के की वैल्यू क्या पुट करेंगे, टेन पुट करेंगे, तो this is seven pi by twelve plus eleven pi by two minus tan of seven pi by twelve plus ten pi by two. अब तुम्हें दिख रहा है जब सबको ऐड करोगे तो इस से कटेगा, सो अल्टीमेटली तुम्हारे पास जो रिजल्ट आएगा वो आएगा seven pi by twelve plus eleven pi by two minus tan of seven pi by twelve, ठीक है। ये रिजल्ट आ गया मेरा समेसन का। इस रिजल्ट को सिंप्लीफाई करने की कोशिश करेंगे हम लोग, क्योंकि यही रिजल्ट जो है यहाँ यहाँ जाएगा, ठीक है। तो इस वैल्यू, इसकी वैल्यू निकालना पड़ेगा। तो this is tan of seven pi by twelve तो है ही, इसको इलेवन पाई बाई टू को five pi plus pi by two लिख सकते हैं क्या? हाँ है ना, ठीक है। This is five pi plus pi by two minus tan of seven pi by two, इसको ज़्यादा कुछ कर ही नहीं पाएंगे। Okay, so this is basically tan of, अब ध्यान से देखना यहाँ पे, अब किसके टर्म में लिखना है तुम्हें, तुम देख लो। फाइव पाई प्लस, मैं इसको लिखता हूँ six pi by twelve, six pi by twelve plus seven pi by twelve, thirteen pi by twelve, thirteen pi by twelve, thirteen pi by twelve को pi plus pi by twelve लिखा जा सकता है, pi plus pi by twelve, okay, minus seven pi by twelve, okay. तो यहाँ से I can say this is tan of six pi, तो pi two pi six pi यहाँ आएगा, six pi plus pi by twelve, this is ten pi by twelve, ठीक है, minus tan of seven pi by twelve, okay. तो टेन टेन में है यार tan C minus tan D, tan C minus tan D, तो इसको लिख दिया tan C minus tan D, basically कितना आएगा sine C minus D upon cos C cos D, ठीक है। तो इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे, this is sine of C minus D that is pi by twelve minus seven pi by twelve, तो minus six pi by twelve that is minus pi by two upon cos C cos D, cos pi by twelve into cos seven pi by twelve, okay. तो ये तो ऊपर आ गया minus one upon cos pi by twelve, तो देखो इसको टू से मल्टीप्लाई किया, नीचे टू लाया, and two cos A cos B, two cos A cos B, A इसको माना, बी फिर से इसको माना, two cos A cos B कितना होता है, cos of A plus B, cos of A plus B plus cos of A minus B, ठीक है। तो cos of A plus B pi by twelve plus seven pi by twelve, eight pi by twelve, तो नहीं ऊपर आया इधर, इधर आया cos of A plus B that is eight pi by twelve plus cos of A minus B that is seven pi by twelve, six pi by twelve, तो ये पाई बाई टू, तो ये तो जीरो हो गया। एट पाई बाई ट्वेल्व is चार, दो ना आठ, चार तिया बारह, two pi by three, cos two pi by three is minus half, minus half ऊपर जाएगा तो माइनस माइनस प्लस फोर बच जाएगा, तो ये सिर्फ आ गया फोर, तो अल्टीमेटली इसकी वैल्यू कितनी आ गई फोर। तो अब तो ईजी है यार, ये four into one by four, ये तो वन आ गया, तो हमें चाहिए सेक इनवर्स ऑफ वन कितना होगा, तो जीरो होगा, ख़त्म, zero is the answer, okay. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इंटीग्रेशन से रिलेटेड, और ये इंटीग्रेशन ईजी है, डायरेक्ट लिख रहा है पाई बाई टू जीरो से पाई बाई टू लगाना है, साइन कॉस है, तो कौन सा रूल लगेगा, किंग्स रूल। अगर इसको आई बोला तो एक और बार आई क्या लिख सकते हैं, तुम बोलोगे किंग्स रूल लगा दो, जीरो से pi three times three times root cos, है ना, रूट कॉस बन जाएगा रूट साइन, क्यों, pi by two minus theta, A plus B minus X करते हैं ना, A plus B minus X, नीचे root cos theta root cos theta बन गया, साइन थीटा कॉस बन गया, कॉस थीटा साइन बन गया, ठीक है। तो बेसिकली नीचे वही रह गया पावर फाइव डी थीटा। तो टू आई निकालोगे तो जीरो से पाई बाई टू आएगा, एंड ऊपर थ्री कॉमन आएगा, root cos theta plus root sine theta divide by root cos theta plus root sine theta पे पावर फाइव, एक पावर कट जाएगा, यहाँ पावर फोर बचेगा। तो ultimately this is two I is equal to three times integration zero से pi by two one upon that is d theta upon root under cos theta plus root under sine theta पे पावर फोर। अब इसका इंटीग्रेशन कैसे करेंगे यहाँ तक सोचना है। किंग्स रूल तो पहला स्टेप सब लगा सकते हैं, ठीक है, यहाँ तक अगर तुमने फॉलो किया है तो किंग्स रूल तो यार बहुत ही आसान है लगाना, ठीक है। तो अब देखो ध्यान से, अब इसको करने के लिए मुझे ये रेडिकल साइन से पार होना पड़ेगा, ठीक है। साइन कॉस में कुछ लगा नहीं पाएंगे, लेकिन मुझे पता है रूट कॉस थीटा को मैं बाहर निकालूँ कॉमन लेके, तो रूट कॉस पे पावर फोर है, this is cos square theta, cos square theta ऊपर जाके सेक्स स्क्वायर थीटा बनेगा। मुझे कुछ दिख गया, क्या दिख गया, टेन वन दिख गया। देखो जीरो से पाई बाई टू ऊपर चला गया सेक स्क्वायर थीटा, नीचे रह गया one plus root tan theta का पावर फोर। क्या दिखा, सब कुछ दिख गया। अब तुम्हारे ऊपर है किस तरीके से तुम्हें सब्सटीट्यूशन करना है, ठीक है। कोई लोग क्या करते हैं one plus root tan theta को ही पूरा टी मान लिया, कोई लोग रूट टेन थीटा को टी मानते हैं, लेकिन मैं बता रहा हूँ कि रूट टेन थीटा को टी मानो तो डिफ्रेंशिएट करने में डिफिकल्ट हो रहा है। इससे अच्छा मैं क्या करता हूँ, टेन थीटा कुछ टी स्क्वायर मान लेता हूँ, टेन स्क्वायर को टेन थीटा को टी स्क्वायर मान लूँगा तो रेडिकल साइन हट जाएगा, तो इससे sec square theta d theta is two t d t. अब ख़त्म, अब ये इंटीग्रेशन रिड्यूस हो गया। देखना किसमें, two I is equal to three integration zero, जब एंगल जीरो है, जब थीटा जीरो तो tan zero t square zero, ठीक है, जब थीटा पाई बाई टू तो वो खत्म, तो वो बाद में लिमिट लगा देंगे यार रिड्यूस करके, ठीक है, क्योंकि पाई बाई टू पर अनडिफाइंड आ रहा है ना, तो हम लोग क्या करेंगे पाई बाई टू से इधर लिमिट निकालेंगे, तो ये अभी अभी जीरो से रख देते हैं, ठीक है, लिमिट बाद में मुझे जीरो से पाई बाई टू थीटा में कन्वर्ट करके जीरो से पाई बाई टू में रख देंगे, ठीक है। तो यार ये sec square theta d theta बन गया टू टी डी टी, नीचे आ गया one plus root t square is t पे पावर फोर। अब ये इंटीग्रेशन ज़्यादा आसान है मेरे लिए, पहले इस इंटीग्रेशन को कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है, साइडवेज। देखो टू टू की तो कोई वैल्यू नहीं है, टू इधर निकला, ठीक है, एंड टू उधर से कट भी गया, so ultimately I is equal to this आ गया, ठीक है, थ्री टाइम्स दिस। तो टी, अब तुम देखो यार इसका इंटीग्रेशन आसान होता है, ठीक है, t d t divide by one plus t, तो तुम क्या करोगे टी प्लस वन करोगे माइनस वन करोगे, तो ये आ गया टी प्लस वन पे पावर फोर माइनस वन किया तो one upon t plus one पे पावर फोर डी टी, ठीक है। अब ये आसान है, टी प्लस वन पावर थ्री है ये वन अपॉन, तो इसका इंटीग्रेशन आसान है, t plus one to the power minus three गया तो t plus one to the power minus two आया, एंड नीचे आ गया तो this is one upon t plus one to the power two upon minus three plus one is minus two, minus ये ऊपर गया माइनस फोर बना, minus four plus one minus three, तो नीचे आ गया टी प्लस वन पे पावर थ्री इंटीग्रेशन में, एंड नीचे आ गया माइनस फोर प्लस वन तो माइनस थ्री, लेकिन माइनस थ्री तो यहाँ प्लस थ्री कर देता हूँ, ओके वन, ये इंटीग्रेशन आ गया। अल्टीमेटली हमने टी किसको माना था, रूट टेन थीटा को, तो अब सब कुछ रूट टेन थीटा के फॉर्म में ला देते हैं। वन अपॉन, बाप रे, ठीक है, t plus one the whole cube LCM लिया इंटू सिक्स, तो ये बन गया टू इंटू थ्री, ठीक है, minus three into t plus one plus three into two, बस ये टू, तो ऊपर आ गया यार minus three t minus three plus two upon six times t plus one the whole cube. Okay, तो यार ये रिजल्ट ठीक है, this is minus two t minus three upon six into t plus one the whole cube. Okay, t की वैल्यू आप सब्सटीट्यूट कर देते हैं, तो this is three times three times minus two t, two t is root under tan theta minus three divide by minus three, ये कैसे हो गया, minus three t minus three plus two है ना, minus three t minus three plus two है ना, तो यहाँ गड़बड़ हुआ ना, मैंने गड़बड़ किया कुछ, हाँ, तो this is minus three t minus one, okay, तो minus three t minus one, then नीचे आ गया six into root under tan theta plus one का होल क्यूब, बस ख़त्म, आई की वैल्यू आ गई, यहाँ पे लिमिट लगा देना जीरो से पाई बाई टू, ख़त्म हो जाएगा क्वेश्चन, ठीक है। चलो यहाँ रिजल्ट आ जाएगा ultimately one by two, that is zero point five. Next question पढ़ते हैं यार, लास्ट क्वेश्चन है हमारा, और ये क्वेश्चन भी बहुत ईजी है, मैं ऊपर ऊपर से तुम्हें बता देता हूँ, ऊपर ऊपर से क्या मैं मतलब लास्ट तक बता ही देता हूँ। देखो तुम्हारे पास ए वेक्टर फिक्स है, बी वेक्टर फिक्स है, तुम्हें ए प्लस बी चाहिए, तो ए प्लस बी पहले ही निकाल लिया तुमने, A plus B is three I cap plus three J cap, K cap वाला तो कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। बोला ए और बी वेक्टर गिवन है, तो मॉड ए भी पता है, कुछ देर के लिए मॉड ए लिख लेते हैं। Mod A is root under two square plus one square plus one square, तो रूट अंडर कितना आ गया, चार एक पाँच एक छः, रूट अंडर छः। अच्छा मॉड बी वो भी आ गया चार एक पाँच एक छः रूट छः, ठीक है। कंसिडर वेक्टर सी, अब सी वेक्टर कंसिडर किया एकदम alpha A vector two I cap plus J cap minus K cap plus beta B vector that is I cap plus two J cap plus K cap. एकदम सी वेक्टर निकल के आ गया बहुत प्यारा सा, टू अल्फा प्लस बीटा, क्या प्यारा सा, इतना गंदा सा आया, alpha plus two beta J cap plus minus alpha plus beta K cap, ठीक है। तो मॉड सी वेक्टर चाहिए क्या? हाँ मॉड सी वेक्टर चाहिए, तो मॉड सी वेक्टर भी निकाल लेते हैं। Root under two alpha four alpha square plus beta square plus दो दुना फोर अल्फा बीटा, इसका modulus alpha square plus four beta square plus four alpha beta, alpha square plus beta square minus two alpha beta, ठीक है। तो ये अल्टीमेटली कितना आ रहा है देख लेते हैं। Four alpha square plus alpha square, five alpha square plus alpha square, six alpha square, beta square plus four beta square plus beta square, six beta square, four alpha beta, four alpha beta, eight alpha beta minus two, तो दिस इज सिक्स अल्फा बीटा। तो ये भी तो ईजी आ गया यार। Mod C vector is root under six times alpha square plus beta square plus alpha beta, ठीक है। ओके, अभी देखते हैं। अब देखो मॉड सी भी आ गया। अब क्या चाहिए मुझे, बोला गया अब सी के बारे में एक और इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है कि if C, if the projection of C vector on the vector this. अब देखो किसी भी वेक्टर का किसी वेक्टर प्रोजेक्शन क्या होता है, अगर बी वेक्टर का प्रोजेक्शन निकालना है तो मुझे ये वेक्टर निकालना पड़ेगा, तो मैं बोलूँगा mod B cos theta into A cap. अब देखना इसको ध्यान से, mod B cos theta is A dot B divide by mod A mod B into A cap is A vector divide by mod A, ठीक है। तो यहाँ से मॉड बी मॉड बी काटोगे तुम तो अल्टीमेटली तुम्हारे पास जो रिजल्ट आएगा वो आएगा ए कैप, मतलब डायरेक्शन तुम्हें पता ही है। ओके, मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड गिवन है, तो this is A dot B divide by mod A vector, है ना। ओके, तो ए पे प्रोजेक्शन लिया गया बी का, तो projection of C vector on this, इस पे प्रोजेक्शन लिया गया सी का, तो तुम इसके हिसाब से क्या लिखोगे, ए पे प्रोजेक्शन लिया गया, मतलब ए प्लस बी पे प्रोजेक्शन लिया गया किसका, सी का, तो divide by mod A plus B. ये इसकी वैल्यू गिवन है, इसका मॉडुलस गिवन है एक्चुअल में थ्री रूट टू, ठीक है। ओके, तो A plus B, A plus B का मॉड कितना होगा, ए प्लस बी का मॉड is equal to root under nine plus nine, तो ये तो आ गया एटीन, तो थ्री रूट टू, नाइस। तो हमारा जो अल्टीमेटली गिवन है ये A plus B vector dot C vector divide mod A plus B is root three is three root two. अब A plus B dot C निकालते हैं। ए प्लस बी मुझे पता है, सी वेक्टर भी मुझे यहाँ पता है, तो इसका डॉट निकालेंगे तो three into two six alpha plus three beta, ठीक है, एंड थ्री, तो इधर से three alpha plus six beta, तो ए डॉट बी आ गया, A plus B dot C, तो यहाँ से nine alpha plus nine beta आ गया, nine times alpha plus beta, मतलब ऊपर जो लिखोगे तुम ये लिखोगे nine times alpha plus beta. Okay, so यहाँ से three into three, three into three, root two into root two, तो alpha plus beta is equal to two आ गया। ओके, देन उन्होंने क्या बोला है अब कि then find the minimum value of this C minus A cross B, C minus A cross B का डॉट सी वेक्टर के साथ। तो ये तो बहुत ईजी है, इसको ब्रैकेट ओपन कर दो तो C dot C is mod C का whole square minus C dot A cross B, ठीक है। अब देखना यहाँ मॉड सी का होल स्क्वायर, मॉड सी का होल स्क्वायर तो बहुत ईजी आया था, ये कितना आया था लिख लेते हैं इसको ध्यान से, six times alpha square plus beta square plus alpha beta आया था, माइनस सी को लिखोगे alpha A vector plus beta B vector, तो तुम्हें दिखेगा यार ये तो पूरा का पूरा जीरो हो जाएगा शायद। कैसे देखते हैं, अल्फा ए के साथ डॉट लोगे तो ये पूरा जीरो, बीटा के साथ लोगे तो फिर से जीरो, तो ये पूरा का पूरा जीरो हो गया, ठीक है, ये खत्म। मतलब इसको तुम्हें मैक्सिमाइज मिनिमाइज करना है, मैक्सिमाइज मिनिमाइज करना है तो बहुत आसान है, सब कुछ अल्फा के फॉर्म में ले आओ, बीटा को लिख दो टू माइनस अल्फा, बीटा को क्या लिख दोगे टू माइनस अल्फा का होल स्क्वायर, अल्फा बीटा को लिख दोगे टू माइनस अल्फा, बीटा को लिखोगे टू माइनस अल्फा, ये पूरा का पूरा फंक्शन अल्फा का आ गया, six times alpha square plus four plus alpha square minus four alpha plus two alpha minus alpha square, ठीक है। इसको फर्दर सिंप्लीफाई किया, सिक्स टाइम्स एक अल्फा स्क्वायर से एक अल्फा स्क्वायर कट गया, ये बचा सिर्फ alpha square minus two alpha plus four is equal to, ठीक है, तो ये तो अल्टीमेटली आ गया six times alpha minus one the whole square plus three, ठीक है। ओके, सो अल्टीमेटली इसका मिनिमम वैल्यू चाहिए, मुझे पता है ये greater than equal to zero है हमेशा, तो ये ग्रेटर देन इक्वल टू थ्री रहेगा, तो ये ग्रेटर देन इक्वल टू एटीन हो जाएगा, तो मिनिमम वैल्यू इज एटीन। तो यार यहाँ पे हमने सेक्शन टू कंप्लीट कर लिया, सेक्शन टू कंप्लीट कर लिया हमने किसका, Paper 2 का 2019 का। तो थोड़ा सा मैंने लास्ट में स्पीड किया है, लेकिन तुम्हें समझ जाना है कि यार बेसिक कॉन्सेप्ट यही है। ओके, क्योंकि यार मैं वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं रखना चाहता हूँ, ज़्यादा लंबा रखने से क्या होता है कि बच्चे का मोटिवेशन कम हो जाता है, मैं बच्चे वीडियो देख नहीं पाते पूरा, ठीक है। तो जो भी स्ट्रेटजी मैंने कल के लास्ट वीडियो में बताई थी वो तुम्हें फॉलो करना है। अभी मैं ट्वेंटी ट्वेंटी का पार्ट वन तो डाल दूंगा यार, पेपर वन तो डाल दूंगा, मुझे इतना पता है, लेकिन Paper 2 का मैं कंफर्म नहीं हूँ क्योंकि थर्ड अक्टूबर को एग्जाम है and today it is twenty eighth September. Third October को एग्जाम है, ट्वेंटी एट्थ सितंबर हो चुका है, चार पाँच दिन बचा हुआ है। तो ट्वेंटी ट्वेंटी का पेपर वन तक तो मैं कंफर्म डाल दूंगा, Paper 2 डालने की कोशिश करता हूँ मैं, ठीक है। तब तक के लिए पढ़ते रहो, मचाते रहो, ऑल द बेस्ट।